दुनिया के सबसे ताकतवर व्यक्ति अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप आज इंडिया आ रही हैं। ट्रंप अपने भारत दौरे को लेकर काफ़ी उत्साहित नजर आ रहे हैं। उनके साथ उनकी पत्नी मेलानिया भी इंडिया आई, जो कभी मॉडल के रूप में मशहूर थी। आइए हम आपको बताते हैं मेलानिया एक मॉडल से कैसे अमेरिका की फर्स्ट लेडी बनी। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की मेलानिया तीसरे नंबर की पत्नी है, जो कि एक छोटे देश की मॉडल रह चुकी हैं। एक छोटे से देश के मॉडल के रूप में निकलकर सुपर पावर अमेरिका की फर्स्ट लेडी बनने तक का मेलानिया का सफ़र काफ़ी दिलचस्प रहा है। दरअसल अभी तक आपने ट्रंप के बारे में तो सुना होगा, लेकिन क्या आप उनकी पत्नी के बारे में जानते हैं? वैसे तो पहले उनकी दो पत्नियां रह चुकी हैं। बता दें कि पहली पत्नी का नाम इवाना और दूसरी पत्नी का नाम मरला था। तीसरी पत्नी का नाम मेलानिया है, जो कि सुपर पावर यूएस की फर्स्ट लेडी हैं। ट्रंप और मेलानिया की किस करते हुए तस्वीरें कभी सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही थी। जानकारी के मुताबिक मेलानिया का जन्म 1970 में स्लोवेनिया में हुआ था। वो मॉडल भी रह चुकी हैं। उन्होंने 16 साल की उम्र में मॉडलिंग की शुरुआत की थी। अब आप सोच रहे होंगे कि ट्रंप से कैसे मिली मेलानिया, तो चलिए आपको बता देते हैं। दरअसल न्यूयॉर्क में एक फैशन वीक पार्टी के दौरान दोनों की मुलाकात हुई थी, लेकिन ट्रंप तब राजनीति में नहीं थे और रियल एस्टेट मुगल के तौर पर जाने जाते थे। फैशन वीक के दौरान टाइम्स स्क्वायर के किट कैट क्लब में पार्टी थी, वहीं ट्रंप की नज़र मेलानिया से मिली। दरअसल मेलानिया जब ट्रंप से मिली तब ट्रंप अपनी दूसरी पत्नी मरला के साथ थे, लेकिन उन दोनों का तलाक होने वाला था। उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप बावन साल के थे और मेलानिया 28 साल की थी। यहीं से दोनों के बीच फ़ोन नंबर का लेन देन हुआ। बता दें कि एक हफ्ते बाद ही दोनों की पहली डेट शुरू हो गई। ये वो दौर था जब मेलानिया और ट्रंप का रोमांस अमेरिका में जोरों पर था। इन दोनों ने पाँच साल की रिलेशनशिप के बाद 2005 में शादी की। सगाई के दौरान ट्रंप ने कहा कि उनकी सफलता में मेलानिया का भी हाथ है। जानकारी के मुताबिक ट्रंप ने मेलानिया को 1.5 मिलियन डॉलर की डायमंड रिंग पहनाकर शादी का प्रस्ताव दिया था। साथ ही इनकी शादी में बिल गेट्स और हिलेरी क्लिंटन भी शामिल हुए थे। साथ ही इस शादी में कई बड़े चेहरे भी शामिल हुए थे। इसके बाद 2006 में मेलानिया ने एक बेटे को जन्म दिया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.